Jammu Kashmir के Rajjouri में गुरुवार को आतंकियों से लोहा लेते हुए चार जवान शहीद हो गए और हम अभी मौजूद हैं नवादा जिले के नारोमुरार गांव में, जहां के चंदन रहने वाले थे। जैसे ही यह खबर गांव वालों को मिली, गांव में मातमी सन्नाटा पसरा हुआ है और जिनको भी जानकारी मिल रही है कि उनके गांव का लाल शहीद हो गया, वो उनके परिवार वालों से हाल चाल जानने के लिए उनके घर पर पहुंच रहे हैं। तस्वीरों में भी आप साफ तौर पर देख सकते हैं, नारोमुरार गांव का ये चंदन का घर है। चंदन के परिवार में दो भाई और पिता, उनके माता और उनकी पत्नी रहती हैं और जब से यह जानकारी मिली है उसके बाद परिवार वालों का रो रो कर बुरा हाल है। और चंदन यह वादा करके गए थे कि जब वो लौटेंगे तो घर बनवाएंगे। उनके पिता हमारे साथ मौजूद हैं। ये बताइए, आखिरी बात कब हुई थी और क्या बातें हुई थी चंदन से?
आखिरी बात है चार रोज़ पहले हुआ था बात। उसके बाद में अक्टूबर में वो आया था और वही जाने के गया वहाँ चौदह नवंबर को गया वो और कह के गया कि पापा हम अभी मार्च में हम आएंगे तो मकान उकान हम बनाएंगे, मकान बनाएंगे और जो होगा सो करेंगे, पर अभी मकान तो टच बनाना हमको बहुत ज़रूरी है। मार्च में हम आएंगे तो मकान बनाएंगे।
अब मकान कैसे बनेगा?
अब तो सरकार के ऊपर माथे, हमरे ऊपर क्या कुछ, जब गरीब पार्टी है कुछ हमारे पास है नहीं तो हम मकान बनाएंगे, अब कहाँ से हम बनाएंगे? अब तो वही बनाएंगे तो बनाएंगे, नहीं बनाएंगे तो झोपड़पट्टी में दिन रात गुजर के प्राण लेंगे। और क्या हम कर सकते जब हमारे पास कुछ है ये नहीं है। हम
आपको कैसे जानकारी मिली कि वो शहीद हो गए हैं?
बारह बजे, साढ़े बारह बजे रात में यही जो वहाँ छोटा बेटा मेरा है, इसी के पास में फ़ोन आया और बोला कि आपका क्या नाम है? बोला हम jammu kashmir से बोल रहे हैं। कि बोला हमारा नाम तो अभिनंदन है। कि जानता था कि भाई हमारा jammu kashmir इधर है। बोला हमारा नाम अभिनंदन है। तो उसके बाद में वो जो था कि समझाने इसको लगा, तो दस मिनट समझाया उसको फ़ोने पर, और उसके बाद बोला कि आपका भाई शहीद हो गया। शहीद कह करके फ़ोन काट दिया। उसके बाद में तो तभी हम लोग बूढ़ा बूढ़ी दोनों यहीं पर सोए हुए थे, हम लोग के कोई खबर नहीं दिया कि रात में हौरा करने लगेंगे पापा मम्मी। भोर में माँ को गोड़ उड़ दाबने लगा, कहा माँ अभी ठंडा मत उठे, अभी हाँ, मत उठे से ठंड से नहीं बेटा से खाना उना बनेबै। तो बोल नहीं सब बनते न खाना, से काहे अभी ऐसे अथी करो को नहीं, खाना बनते ही उसके बाद में फिर बोला से दादा को बोल गोली लग गई। यो इतना बोल इलाज में है, बोल गोली लगे से इलाज में है। उसके बाद में हम लोग का जी तो घबरा गया कि नहीं गोली क्या लगेगा, जब गोली लगता साधारण तो वहाँ से खबर नहीं आता। आए जब हमारा बेटा है ही नहीं दुनिया में, हमारा बेटा चला गया, समझ गए। उसके बाद में हम लोग रोने धोने लग गए।
अब आप क्या चाहते हैं?
हम तो यही चाहते हैं कि हमारा दोनों बेटा जो है से फौज में सरकार ले लें और उसको बदला तटस्थ करेगा। हमारा तो यही है।
आप चाहते हैं कि दोनों बेटा फौज में जाए?
हाँ, दोनों बेटा फौज में जाए हम चाहते हैं। दोनों बेटा से भी पूछ लीजिए, दोनों बेटा भी बताएगा, दोनों बेटा भी बताएगा हम फौज में जाएंगे, हम बदला लेंगे।
अब परिवार कैसे चलेगा?
अब तो सरकार की मर्जी है, उन्हीं के ऊपर है।
वादा करके गए थे कि लौटेंगे तो घर बनेगा, ऐसे ही टूटा हुआ मकान है, फिर घर कैसे बनेगा? आप
अब सरकार के ऊपर है, अब जो चाहे सरकार वही कर सकते हैं। अब मेरे हाथ में तो कुछ है नहीं।
आप क्या चाहते हैं?
हम यही चाहते हैं कि उनका मुँह तोड़ जवाब जवाब खुद हम जा कर के वहाँ पे दें। दोनों भाई हैं, दोनों भाई जा के वहाँ मुँह तोड़ जवाब देंगे।
आप क्या करते हैं?
बस ऐसे ही छोटा मोटा वारसलीगंज में दुकान दिए हुए हैं और खेती बाड़ी में अपना लगे हुए हैं।
क्या नाम हुआ आपका?
अभिनंदन कुमार।
तो ये उनके भाई हैं चंदन के, दुकान किए हुए हैं, छोटा मोटा बिजनेस है और साथ ही खेती से इनका परिवार चलता है और परिवार में सिर्फ एक ही आदमी कमाने वाले थे चंदन, लेकिन अब वो नहीं रहे। और जैसे ही यह जानकारी मिली परिवार वालों का, उसके बाद उनके माँ का, भाई का, पिता का रो रो कर बुरा हाल है और अब इंतज़ार हो रहा है कि उनका पार्थिव शरीर कब घर पर पहुंचेगा। क्या बातें हुई थी बेटा से आखिरी बार?
न हमरा चौथा दिना हो गलो बात, परसों तो बेटा हमार चलिए गलो दुनिया से। चौथा दिना नौ बजे नौ बजे रात के बात हमरा हुआ।
क्या बात हुई थी, क्या बता रहे थे?
ऐसे हाल समाचार।
घर में आए थे तो जाते वक्त क्या बोल के गए थे?
अच्छे से बढ़िया से बात कुछ करके गया। ये मैया हमें फिर फरवरी में आ रही है, मैया चिंता नहीं करही मैया, हम फरवरी में फिर हम आ जेबे।